सबी दवाईयों का बाप है यह पोदा चार दिन इसके सिर्फ दो फूल पानी में भिगो कर खालो पूरी जिंदगी सुगरो कोलोस्ट्रोल पेट के रो मोटापा बलडपैसर की बीमारी और ये दिल से जुड़ी बीमारियां आपको कभी नहीं होंगी दोस्तो आज हम आपको एक ऐसे चमतकारी पोदे के बारे में बताने वाले हैं जो दिखने में हमारे चारों तरफ कहीं भी हमें मिल जाता है मगर इसके गुम हमें ना मालूम होने के काम हम इसको एसे ही खरपतवार की स्रेणी में रखकर इसको उखाड़ कर फैंक देते हैं रामबान इलाज है दोस्तो इस पोदे का नाम है सदा बहार इसको सदा बहार इसलिए कहा जाता है कि ये बारा महिने इस पर पूरे वर्स फूल आते हैं इसलिए ही इसको सदा बहार और बारा मासी के नाम से जाना जाता है दोस्तो अलग अलग भासाओं में इसे अलग अलग न लिई नाम से जाना चाटा है तो चली दोस्तों जानते हैं इस पोधे के चमतकारी फायदों के बारे में और उसके बाद आपको बताएंगे इसको आपने लेना कैसे हैं Diabetes के रोक के लिए सदा बहार का उपियो दोस्तो सदा बहार के पूरे पोदे में लगबग डेट सो परकार के अलकलोईड पाए जाते हैं दोस्तो जिनका हाइपोगलेसेमिक इफेक्ट होता है ये इफेक्ट रक्त में सुगर के लेवल को कम करने में बेहद अधेक लाबकारी है दोस्तो ये अलकलोल पैनकिरियाज के बेटा सेल्स को सकती परदान करते हैं जिससे पैनकिरियाज सही मातरा में इंसुलिन निकालने लगते हैं और दोस्तो इंसुलिन ही वो हार्मून है जो बलड में सुगर की मातरा को संतूलित करके रखता है और यानि कि आप सदाबहार के पोधे का प्रयोग करके इस diabetes की बिमारी को हामिशा कंट्रोल में रख सकते हैं और दोस्तो इसके साथ में इस diabetes की बिमारी के जो भी complication है उन सब स से भी बच सकते हैं दोस्तों ये इतना अधिक चमतकारी है डाइपटीज रोग के लिए यानि इस डाइपटीज की बीमारी से तो बचाएगा ही पलस इसके कॉम्पलिकेशन से भी बचा कर रखेगा दोस्तों क्या आपको पेट के रोग है और आप अपनी इन पेट के रोगों की समस्या का बिलकुल जड़ से इलाज करना चाहते हैं और अपने पाचनतंतर को भी मजबूत बनाई रखना चाहते हैं दोस्तों तब भी ये पोधा आपके लिए एक वरदान की त्रह काम करेगा क्योंकि जिस विदी से इसका सेवन हम आपको बताएंगे यदि आप उस तर और ये एसडिटी के समस्या नहीं होगी और दोस्तों हमारे स्रीर के जो भी मैकसिमम रोग होते हैं वो हमारे पेट से ही सुरूर होते हैं दोस्तों इन पेट के रोगों के कान हमें मोटापा आता है और फिर मोटापा सभी बिमारियों का कान बन जाता है यानि यदि ये आप के पेट की रोग बिलकुल सही होंगे तब आपको किसी भी त्रहें की बीमारी का कोई भी सामना नहीं करना पड़ेगा कबच गैस और एस्टिटी आपकी सही हो जाएगी दोस्तो क्या आपको मोटापा है और आप अपनी पेट की चरबी को कम करना चाहाते हैं दोस्तो तब भी ये पोदा आपके लिए वर्दान है जैसे कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ किस पोदे की परियोग से आपका पाचंतंतर मजबूत होगा और जब आप जो खाएंगे वो आपके सरीर में लगेगा तब आपको मोटापा आएगा नहीं और जो आपके पेट की बड़ी जब पेट के रोग सही होंगे तब आपको मोटापा नहीं आएगा और जब आपको मोटापा नहीं आएगा तब आपको आपके सरीर की कोई भी बिमारी नहीं लगेगी इतना चमतकारी है ये पोदा हाई बलड पैसर के लिए सदा बाहर के पोदे का प्रियोग दोस्तों सद प्लड पैसर की बीमारी को बिलकुल सही कर सकते हैं। दोस्तो क्या आपके सरीर में कोलोस्टोल की समस्चा है। आपके सरीर में बैड कोलोस्टोल बहुत अधिक बड़ा हुआ है। और आप अपने इस बैड कोलोस्टोल की समस्चा का इलाज करना चाहते हैं। इसके साथ में heart blockage का भी राज करना चाहते हैं और इस heart attack से भी बचे रहना चाहते हैं दोस्तों तब भी ये नुस्खा आपके लिए बुर्दान की तरह काम करेगा क्योंकि इस पोदे के प्रयोग से जो आपका ये bad cholesterol बहुत अधिक बड़ा हुआ था वो बिलकुल सही हो जाएगा जैनि कि आपकी सरीर की cholesterol की समस्या का इलाज हो जाएगा और जब आपको cholesterol की कोई समस्या नहीं होगी तब ना तो आपको heart blockage होगी और ना ही आपको heart attack का सामना करना पड़ेगा उल्टा आपका दिल मजबूत बन जाएगा यानि ये सदा बाहर का पोदा आपकी इन तीनों ही समस्याओं का इलाज करतेगा दोस्तो इस सदा बाहर के पोदे का परियोग करके आप अपने सरीर की immune power रोगों से लड़ने की सक्ती को भी बहुत अधिक बढ़ा सकते हैं और दोस्तो यह बात तो आप जानते ही हैं कि यदि आपके सरीर की रोगों से लड़ने की सक्ती हाई होगी तब आप बहुत त्रहें की बीमारियों से बचे रहेंगे दोस्तों, कैंसर रोग में सदा बाहर का प्रियोग दोस्तों सदा बाहर में ऐसे एलकलोल्ड पाय जाते हैं जो एलकलोल्थी में इनके उपर अलग अलग नामों से इंजेक्शन भी आते हैं जो मुखेता कैंसर के रोगियों को दिये जाते हैं ये कैंसर के कीमो थेरेपी के साथ साथ उसके इलाज के लिए दिये जाता है तो दोस्तों कैंसर के रोगियों के लिए भी ये सदा बाहर का पोदा एक वर्दान की त्रह काम करता है और उनको इस रोग से बचाने का काम करता है तो दोस्तों देर किसे बात किये आप भी सदा बाहर के पोदों का आसे ही परियोग सुरू करतीजी तो आएए अब आपको बताते हैं कि इसका परियोग आपने करना कैसे है दोस्तों इसका परियोग आप तीन करीके से कर सकते हैं पहला इसके पतियों का प्रियोग, दूसरा इसके फूलों का प्रियोग, यनि आप इन दोनों में से कोई भी प्रियोग कर सकती ही, पहला प्रियोग बताते हैं फूलोगा, आपने दोस्तों इसके दो फूल लेने हैं, और उनको रात बर पानी में भी कोकर रख देने हैं, और स से ही सुबह खाली प्लट यानि कि बासी मूँ चबा कर खास करें ये हो गया इसका दूसरा प्रयोग तीसरा प्रयोग इसके अब दो पत्तों को अच्छी तरहें धोकर रात भर के लिए दो एक गिलास पानी में भी कोकर रखते हैं और सुबह उस पानी को भी प्ली जे और उन कुछ नुकसानों के बारे में क्योंकि दोस्तों किसी भी पोदे के जितने भी फाइदे हों उसके कुछ नुकसान भी देखने को मिलते हैं ये बात तो आप जानते हैं और उनमें से सदा बहार भी एक है दोस्तों सदा बहार के पत्तों यानिके फूलों का प्रयोग आपको अधिक मातरा में नहीं करना चाहिए क्योंकि यदि आप इनका अधिक मातरा में परियोग करेंगे तो इससे आपके सुगर का लेवल लो हो सकता है इसलिए आपको इस बात का ध्यान रखना है यानि कि अधिक मातरा में इसका परियोग नहीं करना है और लगातार आपी किस दिन परियोग करने के बाद एक से दो हफ़ता आप इस परियोग को बंद कर दे, उसके बाद आप दोबारा सुरू करें, यानि लगातार किसी भी चीज़ का परियोग नहीं करना चाहिए, यदि आप उसके संपून फाइदे लेने चाहते हैं, और अप देर किसे बात कि आप भी आज ह्यी सदा बहर के पोधे का प्रियोग सुरू करते कि जीए, और अपने सरीड को हर तरहব की बीमारी से बचा लीजिए, क्योंकि ये पोधा आपके सरीड की हर तरहें की बीमारी का इलाज है, तो दोस्तों यह थी हमारी वडियो, अगर आपको हमारी वडियो अच्छी लगे तो पलीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बैल का इकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सबी आने वाली वडियो की के साथ रहे धन्यवाद दोस्तों